पहली बारी भारत ने चीन को मजबूर किया है कि अपनी जो डॉक्ट्रिन है विनिंग विदाउट फाइटिंग, उसको अब उसको बदलना पड़ेगा, क्योंकि उसको समझ गया कि वो भारत के साथ बगैर लड़े जीत नहीं सकता है। और इसीलिए शायद अब चीन ने रियलाइज कर लिया है कि टू फ्रंट वॉर, क्योंकि pakistan भी ना pakistan चीन का साथ दे सका ना देना चाहता था, आप जानते हैं। चीन ने हमें धोखा दिया और धोखे का जवाब हमने चीन को मुंह तोड़ जवाब दिया, जिसका चीन ने आज रियलाइज किया कि उनकी शायद गलती थी। और अब वो इतनी लंबी स्टैंड ऑफ के बाद बातचीत के लिए तैयार हो गए और उन शर्तों को मानने के लिए तैयार हो गए जो कि भारत ने उनके सामने रखी थी। पूरा देश एकजुट होकर प्रधानमंत्री मोदी के साथ खड़ा हुआ है।
ब्रिगेडियर साहब, आज जो बात करना चाह रहा हूं वो मैं चाह रहा हूं कि ये जो भारत के अंदर ये जो चेंज ऑफ स्ट्रेटजी है कि China के साथ भी ताल्लुकात ठीक हो रहे हैं, हॉटलाइन बिल्ड हो गई, pakistan के साथ भी एलओसी पे जो है वो सीज फायर एग्रीमेंट हो गया। So what is this change of mind in India?
देखिए, भारत में तो कोई फर्क नहीं आया है, भारत वैसे का वैसे है। भारत एक अमन पसंद मुल्क है, भारत सब पड़ोसियों के साथ अच्छे अमन को रिलेशन चाहता है और भारत की जो डिप्लोमेसी और फॉरेन पॉलिसी इसी के ऊपर आधारित है। इसीलिए भारत ने शुरू से ही ये कोशिश में रही है कि सब पड़ोसियों के साथ अच्छे संबंध हों। हमने कोशिश की pakistan के साथ भी, चीन के साथ भी। चीन ने हमें धोखा दिया और धोखे का जवाब हमने चीन को मुंह तोड़ जवाब दिया, जिसका चीन ने आज रियलाइज किया कि उनकी शायद गलती थी। और अब वो इतनी लंबी स्टैंड ऑफ के बाद बातचीत के लिए तैयार हो गए और उन शर्तों को मानने के लिए तैयार हो गए जो कि भारत ने उनके सामने रखी थी। तो कहने का मतलब यह है कि भारत तो वही है, शांति प्रिय देश, लेकिन शायद हमारे पड़ोसियों को रियलाइज हो रहा है कि यह बदला हुआ भारत है, ये नया भारत है, ये ऐसा भारत है जो कि उभर रहा है और ऐसी ताकत है जो कि किसी के आगे झुकने वाली नहीं है, जहां तक राष्ट्रहितों का सवाल है। तो इसलिए हमारे पड़ोसियों को ये बात समझ आ रही है, खासकर चीन को, और इसीलिए चीन अब बातचीत के लिए तैयार हो गया है। और यहां तक बात है टू एंड हाफ फ्रंट की, देखिए हम शांतिप्रिय जरूर हैं, लेकिन हम इज्जतदार मुल्क हैं। कोई भी अगर हमें आंखें दिखाएगा, कोई भी हमें डराने धमकाने की कोशिश करेगा, कोई भी हमारी भूमि को हड़पने की कोशिश करेगा। देखिए, प्रधानमंत्री मोदी जो हैं हमारे बहुत बड़े सियासतदान हैं, उनकी सोच बहुत दूर की है, वो बहुत दूरदृष्टि के आदमी हैं। वो हर वक्त हर लफ्ज सोच समझ के निकालते हैं। उनके लफ्जों के अंदर कभी भी आप ओछापन नहीं पाएंगे। तो इसलिए आज जहां तक आपका सवाल है चीन का नाम लाने का, अगर बगैर नाम लिए ही चीन डर जाए, अगर बगैर नाम लिए ही चीन रिएक्ट करना शुरू कर दे, तो फिर नाम लेने की जरूरत क्या है? जब हमारे प्रधानमंत्री ले गए और वहां पर उन्होंने कहा कि अब विस्तारवाद का युग खत्म हो गया है, अब विस्तारवाद को हम नहीं बढ़ने देंगे, हम विस्तारवाद का सामना करेंगे। उनके इन लफ्जों से चीन के अंदर ऐसी हलचल मच गई कि आपने अगले दिन देखा कि किस प्रकार चीन के ग्लोबल टाइम्स और चीन के फॉरेन मिनिस्ट्री कॉरेस्पॉन्डेंट और उनके जो वो थे तर्जुमा, सबने कैसे किस प्रकार के बयानात देने शुरू कर दिए। तो मैसेज तो चला गया ना, चीन समझ गया कि किसके बारे में बात हो रही है। तो बात नाम लेने की जरूरत क्या है? अगर आप बगैर नाम लिए ही अपना मकसद हासिल कर सकते हैं तो फिर नाम क्यों लें?
अच्छा, तो ब्रिगेडियर साहब एक और बात भी बताइएगा कि ये भी बात पता चली है कि शुरू शुरू में जब चीन ने भारत के फौजी मारे तो जाहिर बात है बहुत गमो गुस्सा था, लोगों ने अपने चीनी प्रोडक्ट्स बंद कर दी, सरकार ने कोई 59 मोबाइल ऐप्स थी वो बंद कर दी और इस तरह की चीजें। लेकिन बाद में पता चला कि वो कारोबार उसी तरह चल रहा है, ट्रेड भी हो रही है, चीनी प्रोडक्ट्स भी आ रही हैं। तो ये जो एक इसको जिसको कहते हैं जी हाइपर नेशनलिज्म थोड़ी देर के लिए हुआ, लेकिन फिर वो ठंडा पड़ गया। तो इसको सोसाइटी कैसे देखती है कि नरेंद्र मोदी साहब की इस स्ट्रैटेजी को कि चीन के बारे में कामयाब हुई है? क्या सोसाइटी ने मदद की है नरेंद्र मोदी के इस ब्लैकआउट करने की, China को अपनी मार्केट में एक्सेस कम देने की? क्योंकि लोग तो ये कह रहे हैं कि चीजें वैसे ही इंपोर्ट हो रही हैं China से।
नहीं, ये बिल्कुल गलत बात है। पूरा देश एकजुट होकर प्रधानमंत्री मोदी के साथ खड़ा हुआ है और प्रधानमंत्री मोदी नहीं, कोई प्रधानमंत्री होते, राष्ट्रीय सुरक्षा में भारत हमेशा एकजुट रहा है। और यहां तक चीन को बहिष्कार का सवाल है, आप शायद इस बात को नहीं जानते कि दिसंबर 2020 तक जो ट्रेड डेफिसिट था भारत और चीन के बीच में, उसमें 15% पिछले साल जो कमी आई थी, और जो हमारे कॉमर्स मिनिस्ट्री का अंदाजा है कि मार्च तक ये 25% हो जाएगा। 25% ट्रेड डेफिसिट कम होना ये कहां दर्शाता है कि उसी प्रकार ट्रेड चल रहा है और ये इन फेवर ऑफ India है। भारत, यस, चीन को जरूरत है भारत से, वो भारत से ले रहा है, लेकिन भारत चीन से नहीं ले रहा है। भारत के अंदर जो आप एक जिक्र कर रहे हैं, एक दो कॉन्ट्रैक्ट जो देने पड़े, वो वर्ल्ड बैंक से लिए हुए लोन के प्रोजेक्ट्स थे और वर्ल्ड बैंक की टर्म्स कंडीशन के मुताबिक आप किसी को एक्सक्लूड नहीं कर सकते हैं टेंडरिंग से, इसलिए मजबूरन वो टेंडर हमें एक्सेप्ट करने पड़े। लेकिन जहां तक ट्रेड का सवाल है, ट्रेड बहुत कम हो रहा है और ज्यादा ट्रेड जो है वो चीन की तरफ से हो रहा है।
अच्छा, मुझे ये भी बताइएगा ब्रिगेडियर साहब, ये जो हॉटलाइन एस्टैब्लिश हुई है इंडियन और चाइनीज फॉरेन मिनिस्टर के दरमियान, इसकी क्या सिग्निफिकेंस है और क्या ट्रस्ट लेवल इतना नीचे आ गया है कि हॉटलाइन एस्टैब्लिश करनी पड़ गई?
बिल्कुल ट्रस्ट लेवल तो बिल्कुल जीरो से भी कम, मनफी कहूंगा मैं, क्योंकि उसकी जिम्मेवारी पूरी और पूरी चीन के ऊपर है। आपने देखा कि किस प्रकार डोकलाम से लेके आज तक चीन कानूनों को, ट्रीटीज को, एग्रीमेंट्स को किस प्रकार दरकिनार करते हुए अपनी विस्तारवादी नीति को बढ़ाने की कोशिश कर रहा था, भारत पर थोपने की कोशिश कर रहा था, भारत पर जबरदस्ती करने की कोशिश कर रहा था। लेकिन चीन को आखिर मानना पड़ा कि भारत के साथ इस प्रकार की नीति नहीं चलेगी। पहली बारी भारत ने चीन को मजबूर किया है कि अपनी जो डॉक्ट्रिन है विनिंग विदाउट फाइटिंग, उसको अब उसको बदलना पड़ेगा, क्योंकि उसको समझ गया कि वो भारत के साथ बगैर लड़े जीत नहीं सकता है। और इसीलिए शायद अब चीन ने रियलाइज कर लिया है कि टू फ्रंट वॉर, क्योंकि pakistan भी ना pakistan का साथ दे सका ना देना चाहता था, आप जानते हैं। तो इसलिए अब दोनों ने मिलकर ये, ये तय कर लिया है, वो, वो भी हम जानते हैं कि हाइब्रिड वारफेयर जरा अच्छा है, सस्ता है, आतंकवाद को जारी रखो, आतंकवाद का बढ़ावा दो, सीज फायर वायलेशन का झांसा दो, ये तो हम समझते हैं इस बात को, पर चलिए वो इसका मौजू नहीं है। तो इसलिए मैं जहां तक चीन का सवाल है, चीन भी अच्छी तरह से समझ गया है कि भारत नहीं झुकेगा, भारत अपनी धरती बगैर लड़े नहीं देगा, इसलिए भारत से समझौता करना ही उसके हित में है।
लेकिन ब्रिगेडियर साहब, एक बात यही भी एनालिस्ट कहते हैं और पढ़े लिखे लोग ये भी कहते हैं कि जो China है वो भारत के साथ जमीनी जंग नहीं लड़ना चाहता। देखिए दुश्मन, आप क्योंकि खुद फौजी रहे हैं, आपको पता है कि आप दुश्मन को वहां मारते हैं जहां दुश्मन कमजोर होता है, और वो जो चाइनीज स्ट्रेटेजिस्ट सन ज़ू भी यही कहता था। तो China ये समझता है कि जो भारत है वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वॉरफेयर में कमजोर है, तो हम क्यों ना India को हिट करना हो तो वहां हिट करें, इससे पहले कि India अगर के साथ कभी लड़ाई हो तो India के सारे एयरपोर्ट ही जैम कर दो, सारा कम्युनिकेशन सिस्टम ही जैम कर दो। तो do you think कि India इस काबिल है कि वो इलेक्ट्रोमैग्नेटिक वॉरफेयर और जो China के जो नए फ्रंट है लड़ने के, वहां पे India उस China का मुकाबला कर पाएगा?
बिल्कुल, हर हम डोमेन में तीन डोमेन तो आए हैं, fourth, fifth, six domain, space, electronic warfare और सब जगह साइबर, सब जगह हम हमला करने के लिए तैयार। बेशक हमसे आगे होगा, लेकिन अपनी हिफाजत के लिए तैयार है, और अगर जरूरत पड़ी तो हम दूसरों की मदद भी लेंगे। लेकिन हम इनको हमारे ये सोच के कि वो हमारे ऊपर साइबर अटैक करके, आ, वो क्या हुआ, कुछ हुआ तो नहीं ना, हमारा सिस्टम तो फेल नहीं हुआ, कोशिश की थी चीन ने पर सिस्टम फेल नहीं हुआ। इसलिए हम बिल्कुल सक्षम हैं और चीन भी इस बात को जानता है। अगर चीन इस बात को ना समझता होता तो चीन उसको क्यों नहीं अपनाता और चीन क्यों नहीं उसको अप्लाई करता।